बैगन की खेती करने वाले काफ़ी किसान भाई लोग लिटिल लीफ की वजह से परेशान होते हैं या छोटी पत्ती वाला रोग भी इसे कहते हैं। यदि ये रोग लग जाता है तो खेत में फल नहीं बनते हैं। आप कोई भी दवा डाल दें, कुछ भी करें, एक बार यदि किसी प्लांट में ये रोग आ गया तो फिर से वो सही नहीं होने वाला है। लेकिन सही जानकारी के अभाव में किसान भाई उसका सही मैनेजमेंट नहीं कर पाते हैं और धीरे धीरे करके आगे बैगन के पूरे खेत में ये रोग फैल जाता है और पूरा खेत उनको ख़त्म करना पड़ता है। किसान भाइयों, ये रोग फैलता ज़रूर है, इसकी कोई दवा नहीं है, लेकिन बचाव से इसका किया जा सकता है। अब पहले बात करते हैं ये रोग फैलता क्यों है और इसके लक्षण क्या होते हैं। किसान भाइयों, इसमें आप देख सकते हैं ये वाला जो पौधा है ये लिटिल लीफ से ग्रसित है। पूरे प्लॉट में जो कुछ भी पौधे थे हम सबको हटा देते रहते हैं, लेकिन ये एक पौधा आप लोगों को जानकारी देने के लिए हमने रखा हुआ है। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये वाला जो पौधा है ये लिटिल लीफ से पूरी तरीके से ग्रसित हो चुका है और ये काफ़ी पुराना भी हो चुका है। लेकिन आपको हम बताते चलें, जो नए पौधे होते हैं उसमें इस रोग का जो प्रभाव आता है तो इसकी जो ऊपर की एक दो एकदम कोमल पत्तियां होती हैं, इन्हीं पत्तियों में सबसे पहले इसका लक्षण दिखता है। इस पत्तियों का कलर जो है वो हल्के हरे रंग में हो जाता है। हल्के हरे रंग में होते होते फिर इसमें क्या होता है, पत्तियां, पत्तियों की जो नसें होती हैं ये दिखने लगती हैं, पत्तियां लंबी होती हैं, चौड़ाई नहीं बढ़ती है। शुरुआत में जब इस तरीके से पौधों में ये रोग आता है तो इसका लक्षण ये होता है। और उस समय पर इस पौधे में जितने भी फल बने हुए होते हैं उसको टच करके आप देखेंगे तो फल जो है काफ़ी टाइट हो जाते हैं और उसमें जो है नसें दिखने लगती हैं फलों में। तो उस फल को यदि कोई सब्जी बनाता है या फिर आप उसको कहीं पर उसको काटते हैं चाकू से, काफ़ी टाइट होता है, वो सब्जी उसकी पकती नहीं है, तो मार्केट में उसकी बिक्री नहीं होती है और आगे भी उसमें कोई भी नया फल नहीं आता है। किसान भाइयों, इस रोग का जो फैलने का कारण होता है ये फुदका या leaf hopper कह सकते हैं। इंग्लिश में इसे leaf hopper कहते हैं और हिंदी में इसे फुदके कहते हैं। फुदके कई प्रकार के होते हैं, जैसा कि कुछ किसान भाई लोग तोता बोलते हैं, छोटे-छोटे होते हैं, उड़ते हैं, पत्तियों को काटते हैं, वो इनकी एक दूसरी वैरायटी है। इनका एक काफ़ी लंबा एक ग्रुप होता है, तो उसमें जो फुदके इसमें रोग फैलाने वाले होते हैं वो छोटे-छोटे होते हैं, पत्तियों के पीछे रहते हैं। हरे फुदके, भूरे फुदके या काले फुदके हो सकते हैं जो इसमें रोग का वाहक बनते हैं। और ये जो है ये बैक्टीरिया के माध्यम से फैलने वाला रोग होता है। तो वो फुदके क्या होता है कि किसी में उन्होंने यहाँ पर रस चूसा तो दूसरे पौधों में रस पहुँचा देते हैं, तो उसके बैक्टीरिया उस पौधों में एंटर कर जाते हैं और वो पौधा लिटिल लीफ से ग्रसित हो जाता है। तो यहाँ पर आप लोग या इस तरीके से समझ गए हैं कि इसमें रोग कैसे फैलता है। तो रोग को रोकना ही इसका एकमात्र उपाय है। रोग बढ़ जाने के बाद या किसी पौधे में लग जाने के बाद इसको हम नहीं रोक सकते हैं।
तो सबसे पहले क्या करना है कि हमारे खेत में फुदके या leaf hopper ना आए, उसके लिए हम यहाँ पर दवाओं का स्प्रे करें। तो यहाँ पर आप ऐसी दवाओं का स्प्रे करें जिससे फुदके का control हो जाए। तो इसमें दवाओं की बात करें तो रस चूसक कीड़ों को control करने के लिए जितनी दवाइयाँ आती हैं वो फुदके को control करती हैं, जैसे डाईमेथोएट हो गया और इमिडाक्लोप्रिड हो गया, थाइमेथाक्साम हो गया। इन सब दवाओं का आप प्रयोग करते हैं तो यहाँ से फुदके खेत में नहीं आएंगे। फुदके खेत में नहीं रहेंगे तो इस रोग को फैलाने वाले कोई वाहक नहीं रह जाएंगे, तो ये रोग नहीं फैलेगा। साथ ही यदि यहाँ पर हम इस तरीके से कोई रोग पौधा हमारे खेत में आ जाता है तो हमें उस पौधे को उखाड़ कर, जड़ से उखाड़ कर अपने खेत से दूर कहीं ऐसे जगह पर फेंक देना है जहाँ से उसको टच करने के बाद, वहाँ से रस चूसने के बाद कोई दूसरा वाहक कीट आपके खेत में ना आ सके। तो करीब 100 मीटर की दूरी पर आप ले जाकर ऐसी जगह पर इसको फेंक दें कि वो आपके खेत में उसका कोई प्रभाव ना रह जाए। तो जैसे ही कोई पौधा आपके खेत में दिखे आप उसको तुरंत उखाड़िए, उसको खेत से बाहर कर दीजिए। तो ये एक तरीका हो गया। और किसान भाइयों, बैगन के खेत में जो सभी कीड़े लगते हैं, इसमें साल में एक ऐसा समय आता है जब नवंबर का समय आता है, नवंबर से 15 नवंबर के आसपास से फल छेदक कीड़े लगना बंद हो जाते हैं और इस तरीके से leaf hopper भी नहीं लगते हैं। तो यहाँ पर 15 नवंबर से पूरा ये मार्च तक का, फरवरी मार्च तक का जो समय होता है, इस समय पर आपके प्लॉट में यहाँ पर little leaf वाला रोग नहीं आएगा, बिल्कुल नहीं आएगा। तो किसान भाई लोग अक्सर इसलिए कहते हैं कि इसकी जो बुआई का समय होता है आप इसको सितंबर में लगाइए तो इसमें रोग नहीं आते हैं। तो सितंबर में लगाने के बाद इसमें जो है रोग इस थोड़ा कुछ आगे अक्टूबर महीने में आते हैं, फिर नवंबर से रोग नहीं आते हैं। लेकिन यदि आप इसकी अगैती खेती करते हैं, मई जून में नर्सरी तैयार करके इसकी बुआई करते हैं, इसका प्लांटेशन करते हैं, तो रेट तो आपको अच्छा मिलता है, लेकिन खेत में ये little leaf वाला रोग है ये काफ़ी तेज़ी से आता है। तो फल छेदक और little leaf को यदि आप control करते हैं तो आप अगैती खेती बैगन की कर सकते हैं, और अगैती खेती यदि आप करते हैं तो आपको अच्छा यहाँ पर रेट मिलेगा और काफ़ी अच्छा फ़ायदा होगा। तो little leaf वाला जो रोग आपके खेत में दिखे तो उसका आप तुरंत उस पौधे को उखाड़िए, खेत से बाहर फेंक दीजिए। आप वहाँ पर उसके जो leaf hopper हैं उसके control करिए, उसके लिए आप दवाओं का स्प्रे करिए। तो इस तरीके से यदि आप यहाँ पर स्प्रे शेड्यूल बना के इसका स्प्रे करते हैं तो आप little leaf वाले रोग को अपने खेत से दूर रख सकते हैं। और यदि आपने फल छेदक और little leaf वाले रोग को अपने खेत से दूर रख लिया तो निश्चित तौर पर बैगन की खेती से आप प्रति एकड़ 3 लाख से ऊपर का मुनाफा जरूर कमाएंगे। तो किसान भाइयों, इस तरीके से हमारी आज की इस वीडियो में बस इतना ही, और मिलते हैं एक नए वीडियो में नए कंटेंट के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।